नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shiv Prakash Saini, आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं Daily kheti badi YouTube Channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटहल के पेड़ के ग्राफ्टिंग के बारे में। दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आप देख रहे हैं ये हमारा मदर प्लांट है और ये बहुत ही काफ़ी बड़ा प्लांट है, इसमें काफ़ी फल आ रहे हैं, अभी फलन इसमें हो रहा है और हम इसी से ब्रांच लेने वाले हैं ग्राफ्टिंग के लिए। जो हमारे छोटे-छोटे पौधे हैं कटहल के, उसमें हम ग्राफ्टिंग करने वाले हैं। तो चलिए हमने ये ब्रांच ले लिया है और अब हम चलते हैं उस पेड़ के उन पौधों के पास यहाँ हमने लगाए हुए हैं कटहल के छोटे-छोटे पौधे जिसमें हम ग्राफ्टिंग करने वाले हैं। कुछ इसको ऊपर से इस तरीके से कट कर देंगे और कट करने के बाद अब हम जो मदर प्लांट से जो ब्रांच लेकर के आए हैं उसकी कटिंग तैयार करेंगे। कुछ इस तरीके से कट कर लेना है और जहाँ इसमें जो पत्ता रहता है, पत्ता झड़ने के बाद कुछ निशान सा दिखता है, उस निशान के नीचे से हमको थोड़ा सा टेपर कट करना है क्योंकि पत्ते के जस्ट ऊपर से ही नई ब्रांच निकलती है, तो पत्ते के जस्ट नीचे से कट करना है। जहाँ से ब्रांच निकलने वाली है उस जगह से कट करेंगे तो हमारी कटिंग ख़राब हो जाएगी, तो इसलिए हमको नीचे से कुछ इस तरीके से कट करना होगा। थोड़ा सा टेपर कट कर लेना है और टेपर, टेपर कट करने के बाद फिर हम फिर हम उस पेड़ में भी चीरा लगाएंगे जिसमें हम इसकी ग्राफ्टिंग करने वाले हैं। अ, कई लोग इसको कई अलग ढंग से भी ग्राफ्टिंग करते हैं, लेकिन मुझे ये तरीका सबसे सरल लगता है तो मैं इससे इसी तरीके से ग्राफ्टिंग करता हूँ। अब हमने ये कटिंग तैयार कर ली है कुछ इस तरीके से और अब हम इस पेड़ में ऊपर से इसको चीरा लगाएंगे और चीरा लगाने के बाद बीचों बीच इसको जो हमारी कटिंग है उसको ठीक से उसमें फिट बैठा देंगे और फिट बैठाने के बाद हमको सेलो टेप या पॉलीथीन की हेल्प से इसको कस के बांधना होगा। अभी हम इसके जो पत्ते हैं, एक्स्ट्रा पत्ते जो नीचे लगे हुए हैं, उनको तोड़ करके हटा देते हैं। और ये सेलो टेप की मदद से हमने इसको कस के बांध दिया है कुछ इस तरीके से, ताकि इसमें कोई लूजिंग ना रहे और हमारी जो ग्राफ्टिंग है वो सक्सेस हो जाए। इसके लिए हमने इसको ठीक से कस के बांध दिया है और अब हम इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद अब हम इसमें ऊपर से एक पॉलीथीन पहला पहना देंगे ताकि इसमें मॉइस्चर बना रहे और जो बारिश वारिश हो तो इसमें पानी ना लगे। पानी लगने से इसमें फंगस आ सकती है और हमारी ग्राफ्टिंग अनसक्सेसफुल हो जाएगी, इसलिए हमने इसको ऊपर से पॉलीथीन पहना दिया है। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा और अपने और किसान भाइयों को शेयर कर दीजिएगा। और जो वीडियो पर हमारे नए हैं उन मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि हमारे Daily kheti badi YouTube Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सकें। और मैं मिलता हूं दोस्तों एक ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप देखते रहिए Daily kheti badi. नमस्कार।